आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे वन billion ton emissions cut की। नरेंद्र मोदी ने पाँच बड़ी अनाउंसमेंट की है, बहुत बड़ी अनाउंसमेंट। भारत क्लाइमेट चेंज को किस तरीके से रोकेगा, ये नरेंद्र मोदी ने ग्लासगो में बताया। आपको बताइए, conference of parties COP 26 meeting चल रही है और ये 31 अक्टूबर से लेकर 12 नवंबर तक होगी। तो दुनिया भर के लीडर्स जो हैं इस मीटिंग में आए हैं। तो नरेंद्र मोदी ने बहुत बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है। देखिए, भारत इकलौता ऐसा देश था जिसने अभी तक, क्योंकि भारत लार्जेस्ट एमिटर है, ग्रीन हाउस गैस जो है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है, वो भारत काफी ज्यादा एमिट करता है, ठीक है, लार्जेस्ट एमिटर्स में से एक है। तो अब यहाँ पे भारत ने पहली बार ये बोला है कि नरेंद्र मोदी जी ने पहली बार ये बोला है कि हम जो हैं 2070 तक जीरो नेट एमिशन कर लेंगे। तो ये बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है। ये इसलिए इतना, इतना बड़ा अनाउंसमेंट है क्योंकि अभी तक भारत ने कुछ भी नहीं बोला था, कुछ भी। कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है, देखिए आपको पता ही कि हमारे एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन और 0.04% कार्बन डाइऑक्साइड है। कार्बन डाइऑक्साइड जरूरी होती है क्योंकि देखिए धरती दिन भर जो है वो गर्मी लेती है और रात में रेडिएट करती है, तो धरती को गर्म रखता है कार्बन डाइऑक्साइड। लेकिन अगर ज्यादा हो जाए, एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा हो जाए तो धरती ज्यादा गर्म होगी, क्योंकि कार्बन को, कार्बन जो है वो गर्मी को और ज्यादा एब्जॉर्ब करेगा। यही हो रहा है, कार्बन एमिशन इतना ज्यादा हो गया है कि बैलेंस पूरा धरती का बिगड़ गया है। तो यहाँ पे अभी तक भारत ने कोई डेट नहीं दी थी, तो भारत ने बोल दिया कि भाई 2070 तक की डेट है, हम जीरो एमिशन टारगेट जो है वो कर लेंगे, जीरो एमिशन। हमारी दिवाली सेल लाइव है दोस्तों, साल की सबसे बड़ी सेल है। आपको सारे Courses पे एक्स्ट्रा 30% ऑफ मिलेगा। वैसे भी आपको पता ही है कि 60 से 70%, मतलब 60 से 60, 50 से 65% ऑलरेडी ऑफ है, तो 30% कर देंगे तो टोटल 90 से 95% हो जाएगा। ये 2-3 दिन तक चलेगी। बिग दिवाली सेल है ये, आपको रोशनी कोड यूज करना है। हमारे ये सारे शानदार Courses आते हैं। अभी हमने जीएस पेपर Courses निकाले हैं, ethics, GS paper ethics course निकाला है, बहुत ही शानदार। तो 1 billion tonne emissions, ये बहुत ही खूबसूरत आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का ही है। तो अब देखिए हमारे एनर्जी सोर्सेस क्या है। पहले तो हम ये बता देते हैं, ये देख लेते हैं कि भारत ने, मतलब नरेंद्र मोदी ने क्या क्या अनाउंसमेंट की है। पाँच अनाउंसमेंट की है, ठीक है। सबसे पहले तो नेट जीरो टारगेट हमारा कितना, 2070। नेट जीरो एमिशन जो है वो 2070 तक होगा। फिर उसके बाद जो हमारी एनर्जी कैपेसिटी, जो नॉन फॉसिल एनर्जी कैपेसिटी है, नॉन फॉसिल एनर्जी कैपेसिटी का मतलब फॉसिल मतलब हो गया आपका कोयला, आपका पेट्रोल, आपका, अ, डीजल, ये सब रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है, यानी कि ये एक दिन खत्म हो जाएँगे। और ये पोल्यूशन भी बहुत ज्यादा फैलाते हैं क्योंकि इसमें आपको कार्बन देखने को मिलेगा, ऑर्गेनिक है ये, हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप नॉन फॉसिल पे जाओ जो रिन्यूएबल है, जैसे wind energy, solar energy, hydro electricity, nuclear energy, ये क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है, तो आपको इन पे ज्यादा डिपेंड होना है। अब दिक्कत भारत के लिए है कि भारत का पचहत्तर परसेंट, हम पचहत्तर परसेंट कोयले पे डिपेंडेंट है, तो सबसे पहले तो हमको उसको कर्टेल करना पड़ेगा। अब एकदम से तो होगा नहीं, एकदम से आप शिफ्ट करेंगे तो प्रॉब्लम होगी। तो हमारा जो एनर्जी कैपेसिटी है वो 2030 तक 500 गीगावाट होनी चाहिए नॉन फॉसिल से। नॉन फॉसिल से ये पहले साढ़े साढ़े चार सौ था, ठीक है। भारत ने बोला था कि साढ़े चार सौ गीगावाट 2030 तक हम करेंगे। दो, दो साल पहले नरेंद्र मोदी अनाउंस करके आए थे, लेकिन अब ये 2030 तक 500 गीगावाट होगी, तो ये और अच्छी बात है। भारत अच्छी प्रोग्रेस कर रहा है। आपको बता दूँ कि भारत अगर क्लाइमेट चेंज की बात करें तो जो हमारा एनएपीसीसी है, national action for climate change, उसमें सात आठ मिशन आते हैं, तो वो बहुत अच्छा कर रहा है। उसके बाद जो हमारी 50 परसेंट एनर्जी रिक्वायरमेंट है 2030 वो रिन्यूएबल से है। Then ये 2030 तक हमको 1  billion टन तक कार्बन एमिशन को रोकना है। और आखिरी हमारी जो कार्बन इंटेंसिटी है 2030 तक 45 परसेंट से कम करनी है, ठीक है। तो अब आप ये करेंगे कैसे, अब आप कैसे कर सकते हैं? देखिए कार्बन को खत्म करने का, कार्बन को खत्म कैसे करेंगे? आप पेड़ लगाएँगे, एक ही तरीका इसका, टेक्नोलॉजी और पेड़। या तो फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी से रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आप जबरदस्त इन्वेस्टमेंट करिए जिससे कि कार्बन जो है वो हटे। दूसरा सबसे बेहतरीन तरीका, पेड़ लगाओ। पेड़ क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, ऑक्सीजन को छोड़ देता है। तो पेड़ जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करता है भाई photosynthesis reaction, simple. Six CO two plus six H two gives out six O two plus glucose, है कि नहीं? तो यहाँ पे वही है कि कार्बन डाइऑक्साइड का उसको हटाने का तरीका यही है कि पेड़ लगाओ। लेकिन पेड़ भी, deforestation is also on the rise. Bharat हालाँकि काफी ज्यादा पेड़ लगा रहा है। हमारे जो फॉरेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से लगभग 21 परसेंट के आसपास का फॉरेस्ट कवर एरिया है, लेकिन होना कितना चाहिए, 33 परसेंट, ठीक है। हम धीमे धीमे उसकी तरफ जरूर बढ़ेंगे। तो अब हमारे पास क्या अल्टरनेटिव है? हमारे पास एनर्जी सोर्सेस हैं, एक तो नॉन रिन्यूएबल जो हम यूज करते हैं अभी, जिसमें कोल आ गया, पेट्रोल आ गया, ये सब, और दूसरा है रिन्यूएबल, ठीक है। रिन्यूएबल सोर्सेज हम यूज करते हैं, रिन्यूएबल वही विंड एनर्जी हो गया। अब विंड एनर्जी के लिए आपको एक रॉबस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, बहुत जबरदस्त इन्वेस्टमेंट चाहिए। फिर उसके बाद ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पे हवा भी चले, हमेशा बारिश ना होते रहे, ठीक है। तो ये आपकी ज्योग्राफी पे भी या आपकी लोकेशन पे भी डिपेंड करता है। सबसे बड़ा कमिटमेंट यही है कि हम वन billion tonne रिडक्शन कर देंगे। टोटल प्रोजेक्शन जो है हमारा उससे वन बिलियन कम कर देंगे 2030 तक अपने एब्सोल्यूट एमिशन का।
अगर अगर वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट की बात करें तो 2018 में भारत का एमिशन 3.3 billion tonne है। ध्यान से सुनिएगा, 2030 तक भारत का एमिशन कितना हो जाएगा? 35 से 40 बिलियन। क्या सर 35 से 40 बिलियन? दिमाग लगाओ। 2018 में अभी अगर बात करें तो ये लगभग साढ़े पाँच बिलियन के आसपास है और हर साल हर साल ये चार billion tonne तक बढ़ता है, ठीक है, हर साल। तो आप ये समझो कि 2030 तक कितना हो जाएगा, 35 से 40 billion tonne हो जाएगा। अब 2030 तक 35 से 40 billion tonne होगा, उसमें से हम एक बिलियन घटा देंगे तो ये ज्यादा तो है नहीं, ढाई परसेंट से तीन ही परसेंट तो है। आपका एब्सोल्यूट एमिशन कितना हो रहा है, 40 billion tonne तक, और अब घटा कितना रहे हो, एक बिलियन, तो उनतालीस बिलियन तो तब भी रहा ना। लेकिन फिर भी दोस्तों कुछ ना होने से तो कुछ अच्छा है, कम से कम इतना ही कम हो जाए, ठीक है। भारत मैंने बताया कि अच्छा काम कर रहा है, सत्तर देशों से, सत्तर से ज्यादा देशों ने बोल दिया है कि हम नेट जीरो एमिशन 2050 तक कर लेंगे, ठीक है। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट का ये बहुत बड़ा जो डील थी 2015 में, इसमें यही था ना कि भाई सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमको दो डिग्री सेल्सियस से ऊपर जाने नहीं देना, इनफैक्ट डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक लिमिट कर दो, उसके ऊपर गया तो इरिवर्सिबल हो जाएगा। अब हम कैसे नेट जीरो कार्बन emissions कर सकते हैं 2050 तक? आठ एक्शन है, ये सबको चाहिए। सबसे पहले तो सोलर और विंड कैपेसिटी जो है वो 500 गीगावाट तक भारत ने बोली है, यानी कि अभी हमारी कैपेसिटी कितनी है, लगभग डेढ़ सौ गीगावाट तक, दो हज़ार बाईस तक की 175 गीगावाट की हो जाएगी, यानी कि आपको साढ़े तीन गुना ज्यादा प्रोड्यूस करना पड़ेगा। आप समझ रहे हो, अभी हमारी कैपेसिटी 175 गीगावाट के आसपास है, तो आपको साढ़े तीन गुना ज्यादा प्रोड्यूस करना पड़ेगा, तब आप 500 गीगावाट तक पहुंचोगे, ठीक है। तो ये भी हो रहा है क्योंकि देखिए सोलर पैनल्स अब आप देख, देख रहे होंगे, नए कोल प्लांट्स आ नहीं रहे हैं, वो सारे रोक दिए गए हैं। विंड एनर्जी पे भी काफी ज्यादा फोकस दिया जा रहा है, hydro electric power plant develop हो रहे हैं। भारत न्यूक्लियर एनर्जी जो कि सबसे क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है, विंड एनर्जी में भी दोस्तों आपको कोयले की जरूरत पड़ेगी, लेकिन न्यूक्लियर एनर्जी में आपको कोयले की जरूरत ही नहीं है। दूसरा पॉइंट ये है कि आप जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन करें वो या तो सोलर से करें या विंड से करें, रिन्यूएबल सोर्सेज से करें। यानी कि अभी हमारा इलेक्ट्रिक जनरेशन होता है कोयले से, हमारी 75 परसेंट जो रिक्वायरमेंट है वो कोयले से आती है। और अभी आपने देखा कि कोल क्राइसिस भी होगी। अब इससे दो काम होंगे, एक तो अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट होते हैं, एक तो कोयले पे डिपेंडेंस घटेगी, इसका मतलब है कि पॉल्यूशन कम होगा। दूसरा है कि हम कोयला बाहर से भी मंगाते हैं ना, तो वो हमारा बिल भी घटेगा, हमारा इंपोर्ट बिल भी घटेगा, तो ये अच्छी बात। तीसरा पॉइंट ये है कि भाई नेचुरल गैस, नेचुरल गैस जो होती है वो भी पॉल्यूशन नहीं करती है, तो भाई वो उसको आप जनरेट करो, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ।
चौथा ये है कि देखिए जो पोल्यूशन है वो व्हीकल से बहुत ज्यादा होता है, ट्रांसपोर्ट से बहुत ज्यादा होता है, ये आपको पता ही है। मुझे समझ में नहीं आता कि पोल्यूशन कार्ड बनाने से क्या पोल्यूशन कम हो जाएगा? नहीं, पोल्यूशन कार्ड बनाने से पोल्यूशन कम नहीं होता है। हाँ मुझे पता है ठुप्पी लगा के सब चेक वेक करते हैं, लेकिन दोस्तों सब पैसे का खेल है, पैसा देंगे सब हो जाएगा। सरकार को स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने तो पड़ेंगे। So you have to increase zero emission vehicle share to 50%। अगर आप देखो तो सड़क पे 50% गाड़ियां 2030 तक इलेक्ट्रिक हों, तब जाके हम 2030 तक एक billion ton, और ये तब, ये बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन तब जाके हम एक billion tonne reduce कर सकते हैं। अब ये मुश्किल इसलिए है क्योंकि पहली बात तो अभी इलेक्ट्रिक इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे इतना डेवलप हुआ नहीं है। दूसरी चीज ये है कि अगर ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो बहुत ही कम कंपनीज अभी हैं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल दे रही हैं। तीसरी, इलेक्ट्रिक व्हीकल महंगा है बहुत ज्यादा, ठीक है, जहां पे आपको पेट्रोल डीजल वाला व्हीकल वो 4 से 5 लाख की गाड़ी मिल जाएगी, वहीं इलेक्ट्रिक व्हीकल 10 लाख से ऊपर जाती है। हालांकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में खर्चा कम आता है, आपको बता दूं, आप 1 किलोमीटर का अगर आप पेट्रोल डीजल पे चला रहे हैं तो 8 से 9 रुपए आएगा 1 किलोमीटर का, इलेक्ट्रिक व्हीकल में 1 रुपए आता है, 1 से 2 रुपए, तो बहुत कम खर्चा है, ठीक है। तो यहां पे दिक्कतें हैं। पांचवा क्या करना है हमको कि जो बिल्डिंग हीट पंप्स हैं, ठीक है, उसको 50% तक बढ़ाना पड़ेगा। छठा क्या करना है, जितनी भी नई बिल्डिंग्स है और अप्लायंसेज है उसको इस तरीके से बनाओ ताकि जो हमने एनर्जी गोल्स सेट किए हैं उसको हम अचीव कर लें। इसका मतलब बिल्डिंग्स पे सोलर पैनल्स लगवाओ, बिल्डिंग जो है वो clean source of energy use करे, अगर ऐसा होगा तो मजा आ जाएगी। सातवां भाई रिसर्च एंड डेवलपमेंट करो कार्बन कैप्चर के लिए। मैंने बताया था ना कि कार्बन डाइऑक्साइड कहां से कैप्चर होगी, जो प्लांट है वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करेंगे। नहीं तो दूसरा पॉइंट ये है कि आप टेक्नोलॉजी ऐसी ले आओ, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी ऐसी होनी चाहिए कि अपने आप आप एटमॉस्फेयर से कार्बन हटा दो, है कि नहीं। आखिरी, इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन और पाइपलाइंस होनी चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस के लिए, तो ये अच्छी बात है। अब इससे क्या होगा, इससे एटमॉस्फेयर में कार्बन नहीं जाएगा, तो ये चीज है। तो भारत ने यही बोला था कि ये 2030 तक, 2030 तक हम 33 से 35% अपना emission per unit of GDP कम कर देंगे, लेकिन भारत इसको 8 साल पहले ही अचीव कर लेगा, 2022 तक भारत इसको अचीव कर लेगा। ये 2 साल पहले नरेंद्र मोदी जी ने बोला था कि 450 गीगावाट 2030 तक हम इसको करेंगे, और अभी ये जो, अ, टारगेट हो गया ये दो हजार, ये, अ, 500 हो गया, यानी कि 50 गीगावाट हमने बढ़ा दिया है। तो ये चीज है। अब क्या ये पॉसिबल? बिल्कुल पॉसिबल है, एकदम शत प्रतिशत पॉसिबल है। जैसे भारत ने 8 साल पहले, मैंने बताया ना कि 2022 में भारत ने बोला था कि एमिशन पर यूनिट जीडीपी 33 से 35% हम 2030 तक लेके आएंगे, लेकिन 8 साल पहले ही कर लिया, 2022 में ही कर लेगा भारत, ठीक है। तो हमारी जो इंस्टॉल्ड रिन्यूएबल कैपेसिटी है वो बहुत तेजी से ग्रो कर रही है।
ये आप देख सकते हैं 175 गीगावाट में कितना किसका डिस्ट्रीब्यूशन है, कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है। स्मॉल हाइड्रो 5 गीगावाट, बायोमास 10 गीगावाट, रूफ टॉप सोलर 40 गीगावाट, विंड 60 गीगावाट, सोलर वाटर फोटोवोल्टाइक 60 गीगावाट। ओके, तो ज्यादातर जो कैपेसिटी एडिशन है एनर्जी सेक्टर में ये रिन्यूएबल और नॉन फॉसिल फ्यूल स्पेस से हो रहा है। भारत जो है वो बोल रहा है कि भाई देखो अभी हम कोई भी कोयले का पावर प्लांट नहीं लेके आएंगे 2022 के बाद से, 2022 तक खत्म। तो ये अच्छी बात है, तो एमिशन कम होगा। अभी 40% इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन, मतलब आधी जो इलेक्ट्रिसिटी है 2030 तक, वो ऐसे हो कि रिन्यूएबल्स एनर्जी से हम ये लें, तो वही है। तो भाई क्लाइमेट चेंज हो रहा है और भारत इसके लिए बहुत कुछ कर रहा है। हालांकि इसके लिए भारत बता रहा है कि 1 ट्रिलियन यूएस डॉलर की क्लाइमेट फाइनेंसिंग चाहिए। तो आप समझिए कि ये बहुत ज्यादा पैसा है, बहुत बहुत ज्यादा। 3 ट्रिलियन की तो भारत की इकोनॉमी है, 3 ट्रिलियन डॉलर। तो वही है, देखते हैं आगे क्या होता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.